नमस्कार, मैं Dr. Anjali Sharma, assistant professor, Bikaner. आज की क्लास में हम ब्लू अर्थात नील के बारे में पढ़ेंगे। सफ़ेद वस्त्रों के निरंतर प्रयोग तथा बार बार साबुन से धोने पर कुछ समय के पश्चात वे पीले पड़ जाते हैं। वस्त्र पर हल्का पीलापन आ जाता है। ऐसे पीलेपन के लिए श्वेत वस्त्र बेजान, भद्दे, अनाकर्षक एवं पुराने दिखते हैं तथा पहनने के योग्य नहीं रहते। ऐसे वस्त्रों के प्रयोग से पहनने वाले व्यक्ति के व्यक्तित्व में भी निखार नहीं आ पाता है। अतः सफ़ेद वस्त्र पर से उनका पीलापन हटाना अनिवार्य होता है। इसके लिए नील अथवा अन्य प्रकाशकीय विरंजक का उपयोग किया जाता है। नील लगाने से वस्त्र श्वेत, उज्जवल, चमकदार, नवीन, ताज़ा एवं जीवंत दिखता है। नील के उपयोग से वस्त्र का भद्दापन दूर हो जाता है तथा वस्त्र आकर्षक दिखता है। नील का उपयोग रंगीन वस्त्रों पर नहीं किया जाता है। इसका उपयोग नीले अथवा क्रीम रंग के वस्त्रों पर नहीं किया जाना चाहिए। इससे वस्त्र हरापन लिए भद्दे रंग का दिखने लगता है। परंतु रंगीन वस्त्र जिनका अधिकांश भाग सफ़ेद रंग का होता है, उन पर नील का प्रयोग किया जाता है। नील श्वेत सूती, लिनिन अथवा सूत मिश्रित वस्त्रों जैसे टेरिकोट पर दिया जाता है। कभी-कभी हल्के फीके नील रंग के वस्त्रों से भी नीलापन लाने के उद्देश्य से नील का प्रयोग किया जाता है। नील प्राकृतिक एवं कृत्रिम दोनों ही माध्यमों से प्राप्त होता है। प्राकृतिक रूप से यह वनस्पतिज तथा खनिज तत्वों से प्राप्त किया जाता है। नील के पौधे की पत्तियों से नील निकाले जाते हैं। कृत्रिम अर्थात आर्टिफिशियल रूप में यह कोलतार के रंगों से निर्मित किए जाते हैं। नील विभिन्न आकारों, प्रकारों में मिलता है, जैसे गोल, चौकोर पाउडर, चूर्ण अथवा तरल अवस्था में। इनके प्राप्ति स्रोतों पर इनका रंग एवं आभाएँ निर्भर करता है। यह हरे नीले से लेकर नीले हरे तथा बैंगनी से लेकर नीले रंगों के विभिन्न शेड में उपलब्ध रहता है। नील की जल में घुलनशीलता भी इनकी प्राप्ति स्रोतों तथा इनके प्रकार पर निर्भर करती है। कृत्रिम स्रोत से प्राप्त नील जल में पूर्णतः घुलनशील होते हैं।
कुछ नील जल में पूरी तरह नहीं घुल पाते हैं और छोड़ देने के पश्चात बर्तन के पैंदे में बैठ जाते हैं, जिन्हें प्रयोग के समय हिलाना आवश्यक होता है, तभी सभी जगहों में समान रूप से नील चढ़ता है, जैसे पर्शियन ब्लू, अल्ट्रामेरीन आदि। मिथाइल वायलेट, मिथाइलिन ब्लू तथा कोलतार डाई जल में पूर्णतः घुलनशील नील है। टाइप्स ऑफ ब्लू अर्थात नील के प्रकार। नील विभिन्न प्रकार के होते हैं। इनमें से कुछ अत्यंत महत्वपूर्ण एवं लोकप्रिय नील निम्न प्रकार से हैं। Prussian blue, ultramarine blue, aniline blue तथा इंडिगो ब्लू। सबसे पहले हम बात करते हैं पर्शियन ब्लू की। पर्शियन ब्लू की खोज 18वीं शताब्दी में हुई। यह जल में शीघ्रता से नहीं घुलता है, इस कारण यह छोड़ देने के पश्चात बर्तन के पैंदी में बैठ जाता है, जिसे प्रयोग के पूर्व हिलाना आवश्यक होता है। पर्शियन ब्लू पोटेशियम फेरोसाइनाइड तथा आयरन सल्फेट का मिश्रण होता है। इसमें आयरन सल्फेट पाउडर के रूप में मिला रहता है। इस नील को पानी में डालते ही लोहे के कण जल में सभी जगह पर बिखर जाते हैं और नील समान रूप से वस्त्र पर चढ़ता है। परंतु यह अत्यधिक लोकप्रिय और उपयोगी नील नहीं है, क्योंकि नमी एवं वायु के संपर्क में आकर लोहे के यौगिक का ऑक्सीकरण हो जाता है और लोह ऑक्साइड बनाता है, अतः वस्त्र पर भूरापन आ जाता है। विशेषकर वस्त्र पर इस्त्री करने से जंग के समान ही भूरे भूरे धब्बे लग जाते हैं। इसके इसी कमी के कारण इसका उपयोग अधिक नहीं किया जाता है। नेक्स्ट है अल्ट्रामेरिन ब्लू, अल्ट्रामेरिन नील। अल्ट्रामेरिन नील खनिज तत्वों से प्राप्त किए जाते हैं। आजकल इसे सोडा ऐश, लकड़ी की राख, कोयला, सोडियम सल्फेट तथा एक विशेष प्रकार की मिट्टी के मिलाने से प्राप्त किया जाता है। इन सभी पदार्थों को मिलाकर पहले गर्म करते हैं, तत्पश्चात महीन पीसकर बारीक चूर्ण बना लेते हैं। इन्हें गोल या चौकोर रूपों में भी रखा जाता है। अल्ट्रामेरिन नील सर्वाधिक सुरक्षित एवं प्रचलित नील है। यह क्षार से पूर्णतः अप्रभावित रहता है। इसके उपयोग से वस्त्रों के रेशों को कोई हानि नहीं पहुंचती है, अतः इसका उपयोग निर्भय होकर वस्त्रों पर किया जा सकता है।
परंतु यह नील जल में पूर्णतः घुलनशील नहीं है, इस कारण यह छोड़ देने पर बर्तन के पैंदी पर बैठ जाता है। अगर इन्हें बिना हिलाए ही प्रयोग किया जाता है, तब इसके कण वस्त्र पर जहाँ तहाँ चिपक जाते हैं और नील के चित्तीदार धब्बे लग जाते हैं। अतः इसकी इस कमी को दूर करने के लिए प्रयोग के पूर्व हर बार नील युक्त जल को अच्छी प्रकार से हिलाना चाहिए। इसके प्रयोग से वस्त्र पर बैंगनी नीले रंग का प्रभाव उत्पन्न होता है। नेक्स्ट बात करते हैं हम एनिलिन ब्लू अर्थात एनिलिन नील की। यह नील कृत्रिम विधि से तैयार किया जाता है। यह पर्शियन ब्लू तथा अल्ट्रामैरिन नील से बढ़िया किस्म का होता है, क्योंकि इसके प्रयोग से वस्त्र पर नील के चित्तीदार धब्बे नहीं लगते हैं। यह बैंगनी एवं नीले रंग के विभिन्न शेडों में मिलता है। यह जल में पूर्णतः घुलनशील होता है और वस्त्र पर एक रूप और एक समान ढंग से उज्ज्वलता एवं सफ़ेदी लाता है। इसके प्रयोग से वस्त्र अधिक आकर्षक और उज्जवल दिखते हैं। अतः इसका उपयोग सबसे अधिक होता है। परंतु इस नील के प्रयोग करने में थोड़ी सावधानी एवं सतर्कता की आवश्यकता पड़ती है। जल में पूर्ण घुलनशील होने के कारण प्रयोग के पश्चात जब वस्त्र को निचोड़ा जाता है तो नील सहजता सहजता से वस्त्र से निकलकर पानी के साथ बह जाते हैं। अतः वस्त्र पर वांछित सफ़ेदी नहीं आ पाती। एनिलिन नील भी दो प्रकार के होते हैं। पहले हैं क्षारीय माध्यम वाला एनिलिन नील तथा दूसरा है अम्लीय माध्यम वाला एनिलिन नील। उपरोक्त दोनों ही प्रकार के नील उत्तम श्रेणी के होते हैं और वस्त्र पर प्रभावशाली सफ़ेदी लाते हैं। नेक्स्ट है इंडिगो ब्लू अर्थात इंडिगो नील। इंडिगो नील वनस्पति स्रोत से प्राप्त किए जाते हैं। नील के पौधे से इस नील की उत्पत्ति होती है। नील के पौधे की पत्तियों से विशेष विधि द्वारा ये नील तैयार किए जाते हैं। वनस्पति स्रोत होने के कारण ये नील काफ़ी महँगे होते हैं। इनका रंग नीला होता है। इनके उपयोग से वस्त्र पर जो नीलापन आता है, वह भी मंद प्रकृति का होता है। अतः वस्त्र अधिक उज्जवल एवं चमकदार नहीं दिखता है। इसीलिए इसका प्रचलन भी कम ही है। Thanks.